एजेंट टाइगर और एजेंट जोया को रॉ और I S I की फाइल्स में गुमशुदा करार कर दिया गया है। इंडिया की रॉ और पाकिस्तान की I S I आज तक टाइगर और जोया को दुनिया भर में ढूंढ रहे हैं, लेकिन अब भी दुनिया के अलग अलग शहरों में उनके देखे जाने की खबर मिलती रहती है। हाँ, मगर आज तक यकीन से कोई नहीं कह पाया कि वो टाइगर और जोया ही थे।
दोस्तों, बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान की अपकमिंग फिल्म टाइगर थ्री का इंतजार दर्शक बड़ी बेसब्री से कर रहे हैं। यशराज बैनर के अंतर्गत बनकर तैयार हो रही टाइगर थ्री में सलमान खान और कैटरीना कैफ की जोड़ी नजर आएगी, जिसे देखने के लिए दर्शक बेचैन है। सलमान खान ने कुछ दिनों पहले सोशल मीडिया के माध्यम से फैंस को ये जानकारी दी कि उन्हें बहुप्रतीक्षित फिल्म ईद दो हज़ार तेईस नहीं बल्कि दिवाली दो हज़ार तेईस के मौके पर रिलीज होगी। अगले साल ईद के मौके पर सलमान खान अपने होम प्रोडक्शन किसी का भाई किसी की जान लेकर आएंगे। जब से सलमान खान ने दोनों फिल्मों की रिलीज डेट्स का ऐलान किया है, तब से हर कोई यह जानना चाहता है कि भाईजान ने टाइगर थ्री को दिवाली दो हज़ार तेईस पर लाने का फैसला क्यों लिया है। दोस्तों, पिंक वाला की लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो यह फैसला सलमान खान ने नहीं, टाइगर थ्री के मेकर्स ने लिया है। टाइगर थ्री के मेकर्स को लगता है कि ईद दो हज़ार तेईस तक फिल्म का वी एफ एक्स वर्क पूरा
नहीं हो पाएगा। ऐसे में टाइगर थ्री के लिए दिवाली दो हज़ार तेईस सही डेट रहेगी। फिल्म से जुड़े सूत्र ने पोर्टल को जानकारी दी है। आदित्य चोपड़ा और मनीष शर्मा ने टाइगर थ्री की शुरुआत
से ही यह सपना देखा है कि दर्शकों को इसमें वर्ल्ड क्लास एक्शन देखने को मिलेगा। इसके लिए अगर थोड़ा ज़्यादा वक्त लगता है तो आदित्य मनीष को मंजूर है। टाइगर थ्री में हैवी वी एफ एक्स work है। कोरोना की वजह से इन दिनों दुनिया भर के V F x artist busy है, जिस कारण टाइगर थ्री के निर्माताओं ने इंतजार करने का फैसला लिया है। टाइगर थ्री का क्लाइमैक्स सीन दर्शकों को चौंका देगा, जिसके लिए मेकर्स ने काफ़ी मेहनत की है, जिसमें दर्शकों को जबरदस्त विजुअल इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। आदित्य चोपड़ा ने टाइगर थ्री के वी एफ एक्स में लगने वाले वक्त के बारे में सलमान खान से बात की, जिसके बाद भाईजान ने तुरंत अपनी दूसरी फिल्म को ईद दो हज़ार तेईस पर रिलीज करने का फैसला लिया है। सिनेमा प्रेमियों के लिए ईद का मतलब सलमान खान है। भाईजान को यह बात अच्छी तरह से पता है कि जिस कारण उन्होंने किसी का भाई किसी की जान को ईद दो हज़ार तेईस पर रिलीज करने का फैसला लिया है। दोस्तों, इसी के साथ हमारी आज की ये वीडियो खत्म होती है और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।